हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अजय सिसोदिया है और आप देख रहे हैं php programming. दोस्तों आज हम प्रोग्राम बनाने वाले हैं, एक प्रोग्राम बनाना सीखेंगे, मतलब लिखेंगे पहले उसको, how to check and print even और ऑड नंबर, कि वो इवन नंबर है या फिर ऑड नंबर है। मुझे यहाँ पर ऑन लग, और लगाना चाहिए था, चलो कोई बात नहीं, आगे देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पर नंबर्स आपको पता होगा कि वो इवन नंबर्स क्या होते हैं, जो टू से डिवाइड हो जाते हैं, और टू से डिवाइड एग्जैक्ट डिवाइड होते हैं मतलब उनका रिमाइंडर जीरो बचता है, जैसे two four six eight ten. और ऑड नंबर क्या होते हैं, जैसे one three five seven nine, अगर आप इसको डिवाइड करेंगे तो इसका जो रिमाइंडर है वो जीरो नहीं आएगा, ठीक है, कुछ ना कुछ रिमाइंडर बचेगा। तो लॉजिक क्या होगा, टेक अ नंबर, एक नंबर हमें चाहिए, उसको डिवाइड करके देखेंगे टू से, अगर उसका रिमाइंडर जीरो होगा तो प्रिंट कराएंगे इवन, अदरवाइज ओड। तो यहाँ पर मैं, मैंने यहाँ पर लिखा है a program to check any number is odd और इवन शोन। तो चलिए दोस्तों यहाँ हम बनाकर देख लेते हैं प्रोग्राम बेसिक क्या है। तो छोटे-छोटे से अगर आप प्रोग्राम बनाएंगे तो काफ़ी अच्छा होगा आगे के लिए, थोड़ा आदत पड़ती है कि प्रोग्राम कैसे लिखा जाता है, कोई अगर एरर आती है तो क्या एरर है, तो ये सब चीज़ें हम धीरे-धीरे सीखते जाएंगे इस सीरीज़ में। यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर हम एक नंबर हमें मिलेगा, या तो आप प्रिंट करा लीजिए, प्रिंट करा सकते हैं, या फिर मैंने यहाँ पर एक वेरिएबल ले लिया, उसमें असाइन करा दिया टू। तो एक इफ कंडीशन का यूज करेंगे, फिर हम एक मॉडुलस ऑपरेटर होगा उसका यूज करेंगे। जब भी हमें रिमाइंडर निकालना होता है हम मॉडुलस, मॉडुलस जो ऑपरेटर होता है उसका यूज करते हैं, परसेंट साइन जो होता है। तो यहाँ पर मैं एक फाइल क्रिएट कर लेता हूँ। देखो पहले से यहाँ पर मैंने पहले प्रोग्राम बनाए थे इस फोल्डर में, तो एक फाइल बना लेते हैं जिसका मैं नाम रख लेता हूँ, जैसे इवन और ओड का नाम दे देता हूँ मैं, ई वी इवन और ओड का ओड लिख देता हूँ डॉट पी एच पी। एक फाइल मैंने बना ली है, इसमें हम प्रोग्राम लिखेंगे। दोस्तों प्रोग्राम अगर आप बिगनर हैं तो आपको बिगनर्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आप छोटे-छोटे प्रोग्राम्स को लिखना सीखें, जो भी आपके माइंड में चल रहा है जिस तरह से आप बना सकते हैं। तो जहाँ भी इफ़ आता है ना, इफ़ अगर, तो यहीं से ये जो लॉजिक्स होते हैं, जो लॉजिक्स आप लिखते हैं, तो यहाँ से आप if else का यूज करके आप बना सकते हैं छोटे-छोटे। तो आप कुछ भी सोच सकते हैं माइंड में, जो भी सोचें आप उसको प्रोग्राम लिखने की कोशिश कीजिए कि उसका प्रोग्राम हम कैसे लिखना है। उस तरह से एक छोटा सैंपल मैं आपको देता हूँ, एग्जाम्पल यहाँ पर देने वाला हूँ।
कि एक नंबर या तो यूजर से एंटर कराएंगे आप, ठीक है, या फिर हम उसको यहाँ पर मैंने पहले से एक नंबर मैंने जो वेरिएबल लिया है नंबर डॉलर नंबर, उसमें मैंने असाइन करा दिया टू। फिर इस नंबर को हम चेक करेंगे कि नंबर इवन है ऑड। तो आपको पहले से पता होना चाहिए कि इवन ऑड ऑड नंबर्स क्या होते हैं। तो I think वो पता रहता है जनरली, मैथ्स तो आपने पढ़ा होगा सब लोगों ने, मैं मैथमेटिक्स तो इतना तो मैथमेटिक्स पढ़ के ही आते हैं सब लोग, इवन नंबर क्या होते हैं ऑड क्या होते हैं। मैं फिर भी यहाँ याद करा देता हूँ, लिख देता हूँ। इवन नंबर वो नहीं, इवन नंबर होते हैं नंबर होते हैं जो टू से डिवाइड होने पर जिसका जो रिमाइंडर होता है वो जीरो बचता है, यानी कि एग्जैक्ट जो है डिवाइड हो जाते हैं। और अगर वो नंबर जिसमें डिवाइड करने पर कुछ रिमाइंडर बचता है तो वो आपके ऑड नंबर्स होते हैं, जैसे मैंने ऊपर बताया था। चलिए हम शुरू करते हैं लिखना प्रोग्राम। पहले हम एक वेरिएबल, ठीक उसी तरह से जैसे मैंने राइट में टेक्स्ट एडिटर आपने देखा होगा, नोटपैड है, यहाँ मैंने जो लिखा बिल्कुल वही प्रोग्राम मैं यहाँ लिखूंगा। मैंने इसलिए लिख दिया कि आपको वहाँ पर समझ भी आता जाए और आप उसको लिखते भी रहे। तो बेसिक का जाना जरूरी है। प्रोग्राम का मतलब ये नहीं कि एक छोटा सा प्रोग्राम है, कभी-कभी हमारा माइंड होता है बहुत छोटा प्रोग्राम है इसको तो मैं लिख सकता हूँ, पर वो उसको लिखना चाहिए, उसको हमें प्रैक्टिस करके देखना चाहिए, तब वो हमारे क्लियर होता है माइंड में। और उस तरह के आने वाली जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो काफ़ी हद तक जो आपको सोचने की जो क्षमता होती है वो बढ़ जाती है, जो कि ये प्रोग्राम इस तरह बनेगा, वो आपके माइंड में जो आइडियाज़ हैं वो बढ़ने शुरू हो जाते हैं। तो ये छोटी छोटी कंडीशन जो होती है इसी को लेकर अगर आप प्रोग्राम बनाएंगे तो काफ़ी हद तक अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो हमें ये भी बनाकर देख, और भी काफ़ी चीज़ें, थोड़ा ये भी ट्राई करें तो अच्छा है। तो इफ़ जो नंबर है जो मैंने टू लिया ऊपर, वो नंबर को जब मैं उसका रिमाइंडर होगा जीरो आएगा तो हम उसको प्रिंट कराएंगे, या मैं इको लगाता हूँ। तो डबल कोट्स के अंदर जब आप डॉलर के साथ वेरिएबल का नाम देते हैं तो उसकी वैल्यू को प्रिंट करता है, तो इसलिए मैं डॉलर नंबर ऐसे ही लिख दिया, इज एन इवन नंबर। और अगर वो एग्जैक्ट जीरो नहीं होगा, ठीक है, नंबर तो कुछ ना कुछ बचा होगा, जीरो नहीं होगा, तो हम एल्स में उसको प्रिंट करा देते हैं dollar number is odd number. तो यहाँ पर दोस्तों जो आप मॉडुलस का जो ऑपरेटर देख रहे हैं मॉडुलस के लिए जो परसेंट साइन है, वो क्या कर रहा है कि इस नंबर को टू से डिवाइड करेगा, वो चेक करेगा कि इक्वल टू जीरो है या नहीं है। अगर नहीं होगा, ठीक है, अगर वो जीरो है तो वो इस कंडीशन में रखे equal number is even number, और अगर वो जीरो नहीं होगा, कुछ ना कुछ बचेगा तो वो एल्स केस में लेकर आ जाएगा। फिर से बताया तो मैंने डबल कोट्स में मैंने डायरेक्ट नंबर का यूज कर रहा हूँ, डॉलर नंबर, तो वो मैं उसकी वैल्यू प्रिंट हो जाएगी, इसलिए मैं यूज कर रहा हूँ उसमें। तो अब यहाँ पर मैं फाइल कैसे चलाते हैं इसमें लिनक्स में, php, उसके बाद फाइल का नाम E V O dot P H P और एंटर। तो देखिए यहाँ पर टू is even number उसने शो कर दिया। थोड़ा सा फॉर्मेट सही कर लेते हैं, अच्छा नहीं लग रहा है लाइन। मैं चाहता हूँ कि प्रोग्राम लिखा है लिखा है उसके बाद एक आ, मैं एक नेक्स्ट लाइन यहाँ दे देता हूँ, तो एको और यहाँ स्लैश एन लिख देता हूँ। तो अब नेक्स्ट लाइन में आएगा जो भी टर, जो टर्मिनल में हमारे पास जो ये नेम लिखा है वो बाद में आएगा। तो चलिए मैं फिर से करा लेता हूँ। देखिए two is a even number. तो पी एच आपको लिनक्स में भी समझ में आ गया कि कैसे प्रोग्राम रन कराते हैं। php होना चाहिए आपके इसमें लिनक्स में। तो यहाँ पर मैं वन टू यूज कर रहा हूँ, तो यहाँ देखिएगा बिल्कुल ठीक आ रहा है। मैं यहाँ नंबर चेंज कर लेता हूँ। अब यहाँ देखिए वन में उसने ओड दिया था, मैं थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ। अब देखते हैं, देखिए इतना ही जो odd number three four one is is an odd number. तो ये ऑन, ठीक है ना, एन ऑड नंबर। तो ये I think आपको समझ में आ गया। प्रिंट करना भी आ गया आपको कि डबल कोट्स में, ये बेसिक है दोस्तों, इंटरव्यू में आके काम आएगा आपके, कोई भी पूछा पूछा जा सकता है। तो कि डबल कोट्स के अंदर आप वेरिएबल सिंपल डॉलर वेरिएबल करके आप देंगे तो क्या होगा, तो वो वैल्यू प्रिंट करेगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर is an even number, three four one four is an even number, ठीक है, एन इवन नंबर, ठीक है। अगर नहीं होता तो एन ऑड नंबर। तो ये था दोस्तों।